नागपुर जिले में कोरोना का कहर दिन बदिन बढ़ता ही जा रहा है वही गुरुवार को नागपुर जिले में कोरोना ब्लास्ट हुआ गुरुवार को नागपुर जिले में 2086 लोग संक्रमित पाए गए वही एक की मौत भी हो गई इस लहर में कोरोना से दूसरी मौत हुई है अब रशासन भी सक्ती बरत रहा है लेकिन लोग नियमों का उलंग हन करते नजर आ रहे हैं बढ़ते कोरोना संक्रमन से शहर भर में ओन्दी स्पोट आर्टी पिसी अरजांज भी की जा रही है कोरोना संक्रमन फैलने का सबसे बड़ा कारण सुरक्षा नियमों का पालन नव होना बताय जा रहा है कई लोग अभी बगर मास के घुमते नजर आ रहे हैं वहीं सापता ही बाजारों में भरडी इतवारी परिसर में भी लोगों की भीड देखी जाती है गुरवार को जिले में कोरोना ब्लास्ट हुआ 2086 संक्रमित पाए जाने से प्रशासन की चिंता और बढ़ गई है 2086 पॉजिटिव मरीजों में शहर के 1589 और गरामिन के 434 बलकि जिले के बाहर के 63 मरीज शामिल है जबकि 470 मरीज ठीक होकर अपने घर लोटे है जबकि जिले में 7303 एक्टिव हरीज है गुरवार को 13693 लोगों ने कोरोना टेस्ट कराई जिन में से 2086 लोग संक्रमित निकले इसलिए प्रशासन द्वारा सतर्क और नियमों का पालन करने की अपिल की जा रही है